हेलो दोस्तों, मैं हूं आयुष और मैं आयुष welcome करता हूं आप सभी का एक और बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Uttarakhand parrots में। दोस्तों जो आज का टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। दोस्तों आज हम बात कर लेते हैं Rainey season में हम अपने परिंदों की देखभाल कैसे कर सकते हैं, बर्ड्स की केयर कैसे कर सकते हैं। आपने कोई सा भी बर्ड पाल रखा है, love bird, budgies, parrot, finches, cockatiel, कोई भी बर्ड हो ए टू जेड आपके पास, आप उन बर्ड्स की केयर कैसे कर सकते हैं Rainey season में। उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Uttarakhand parrots को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो आने वाली नोटिफिकेशन है आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों जो Rainey season में हमें बर्ड्स की देखभाल करनी है तो उसमें क्या क्या बातें ज़रूरी हैं वो मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप उन बातों का ख्याल रखते हो तो आपके जो भी बर्ड्स हैं, जो भी परिंदे हैं, जो भी पैरट्स आपने पाल रखे हैं वो कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे, ना ही वो मरेंगे। पहले आपको ख्याल ये रखना है, आपने जो budgies parrot पाल रखे हैं उनके अगर केज या कॉलोनी आउटडोर में है, यानी कि बाहर की साइड है, या आपने छत पे बना रखी है, तो सबसे पहले आपको उसको अच्छे से कवर कर लेना है। आपको उसको इस टाइप से कवर करना है ताकि जो बाहर की हवा है, जो वातावरण की हवा है, वो डायरेक्ट आपके बर्ड को ना लगे। अगर वो डायरेक्ट आपके बर्ड्स को लगती है तो आपका बर्ड बहुत जल्दी बीमार पड़ जाएगा, सुस्त हो जाएगा और फिर आप ट्रीटमेंट नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जब बर्ड्स को डायरेक्ट हवा लगती है तो बर्ड्स बहुत जल्दी बीमार पड़ता है। उसमें सबसे पहले ही क्या होता है, सबसे पहले जो ज़्यादा चांसेस होते हैं वो हमारे बर्ड्स को लूज मोशन लगने के होते हैं। सबसे ज़्यादा चांसेस डायरेक्ट हवा से लूज मोशन लगते हैं। दूसरी चीज़, हमारे बर्ड्स को डायरेक्ट हवा से बुखार आ जाता है। तीसरी चीज़, हमारा जो बर्ड है उसे डायरेक्ट हवा से इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन का आप ट्रीटमेंट बहुत मुश्किल से कर पाते हैं। इन्फेक्शन में जो बर्ड्स होता है वो मर जाता है। और दोस्तों बर्ड्स को इन्फेक्शन होने की सबसे बड़ी वजह ये होती है कि हम अपने केज और कॉलोनी की साफ़ सफाई नहीं रख पाते हैं बरसात के मौसम में। बारिश के मौसम में होता क्या है कि हम अपने केज और कॉलोनी की साफ़ सफाई नहीं करते हैं, तो जो नीचे के जम्स होते हैं वो ही हमारे बर्ड्स खा लेते हैं। यानी कि जब वो दाना चुंगते हैं तो वो ज़मीन का भी दाना चुंगने लगते हैं, तो जो गंदगी उनके मुंह में जाती है तो उनके साथ साथ जम्स भी मुंह में चले जाते हैं। क्योंकि बारिश में ठंडा मौसम होता है तो ठंडे मौसम में सीलन हो जाती है कॉलोनी में और केजिस में। जब सीलन होती है तो सीलन से काफ़ी ज़्यादा जो जम्स होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं, वो कॉलोनी में आ जाते हैं, पैदा होने लगते हैं। जिस वजह से जो हमारे बर्ड्स हैं वो नीचे कॉलोनी में दाना चुंगते हैं, तो वो दाने चुंगते चुंगते उनके मुंह में दाने के साथ साथ बैक्टीरियाज भी चले जाते हैं। तो जब बैक्टीरियाज उनके पेट में चले जाते हैं तो फिर वो बीमार पड़ने लगते हैं और धीरे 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 वो कमज़ोर होते जाते हैं। और कमज़ोर होने के बाद एक कंडीशन ऐसी आती है, इन्फेक्शन की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। तो दोस्तों आपको इस बात का ख्याल रखना, सबसे पहले आपको अपने केज और कॉलोनी को इस टाइप से ढकना है ताकि उसमें डायरेक्ट हवा ना जा सके। और दूसरी चीज़, डायरेक्ट हवा के बाद उसमें डायरेक्ट पानी ना जाए बारिश का, ना डायरेक्ट हवा जाए ना ना डायरेक्ट पानी जाए। और आपको अपने केज और कॉलोनी की सफाई हमेशा रखनी है, गंदगी बिल्कुल नहीं रखनी है। जहां आप हफ्ते में एक बार सफाई करते थे वहां इस समय बरसात के मौसम में आप तीन दिन में एक बार सफाई करें तो आपके बर्ड्स को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपका बर्ड्स बीमार नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज़ आपको ख्याल क्या रखनी है, आपको अपने बर्ड्स को इस समय सॉफ्ट फूड नहीं देना है।
ये मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। मैं रेनिंग सीजन में जब भी अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड देता हूँ तो उसे लूज मोशन लग जाते हैं, तो मैं अपने बर्ड्स को रेनिंग सीजन में सॉफ्ट फूड नहीं देता। तो आपको भी सॉफ्ट फूड नहीं देना है रेनिंग सीजन में। नॉर्मली आप ग्रीन फूड वगैरह दे सकते हो, लेकिन आपको सॉफ्ट फूड बिल्कुल नहीं देना है। ख़ास तौर पे आपको गेहूँ बिल्कुल नहीं देने हैं, क्योंकि मैंने ये आजमाया है, जब भी मैं अपने बर्ड्स को रेनिंग सीजन में गेहूँ देता हूँ तो उससे लूज मोशन लग जाते हैं। तो आप सॉफ्ट फूड अपने बर्ड्स को रेनिंग सीजन में ना दें, आप ग्रीन फूड दे सकते हैं। और साथ ही साथ आपको अपनी सीड में जो सनफ्लावर सीड आते हैं, जैसे कि उसका आप स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं, आप सनफ्लावर सीड अपने बर्ड्स को दें सीड में मिला के। सनफ्लावर सीड से होगा क्या कि अभी हमारा ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट होने वाला है और सनफ्लावर सीड में ऑयल पाया जाता है, ऑयल की मात्रा होती है। और जब हम अपने बर्ड्स को ये प्रोवाइड कराते हैं तो जब मौसम ठंडा होता है तो हमारे बर्ड्स को इससे गर्मी का एहसास होता है, यानी कि ये गर्म भी होता है और उसमें ऑयल भी होता है। तो इस सनफ्लावर सीड खिलाने से हमारे बर्ड्स को सबसे पहले तो ठंड नहीं लगती है, ठंड का एहसास नहीं होता है। हमारा जो बर्ड्स का शरीर है वो गर्म रहता है, टेम्परेचर उसके अंदर का ठीक रहता है, उसे ठंड महसूस नहीं होती, बीमार नहीं पड़ता ठंड से। और दूसरी चीज़ जो हमारे बर्ड्स को सनफ्लावर सीड से ये फ़ायदा होता है कि सनफ्लावर सीड में ऑयल पाया जाता है, और जब हम अपने बर्ड्स को सनफ्लावर सीड यूज़ कराते हैं ब्रीडिंग सीजन से पहले तो उनमें एग वाइंडिंग की प्रॉब्लम नहीं आती है। कभी कभी आपने देखा होगा कि बर्ड्स में एग वाइंडिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, उनके पेट में खुश्की हो जाती है, और जब वो एग ले करने वाली होती है तो वो उनका एग ले नहीं होता है, पेट में फंसा रह जाता है। तो कई बार उससे जो नए भाई लोग होते हैं वो उस एग को बाहर नहीं निकाल पाते हैं, उसकी प्रॉब्लम को जान नहीं पाते, तो उसकी डेथ हो जाती है फीमेल की। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है, अगर आप उसे ब्रीडिंग सीजन से पहले सनफ्लावर सीड दे दें, पंद्रह दिन पहले से अगर आप सनफ्लावर सीड यूज़ कराते हैं तो आपके बर्ड्स में एग वाइंडिंग की भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपको इन बातों का ख्याल रखना है। जो जो मैंने आपको टिप्स से बताई है, अगर आप इन टिप्सों का यूज़ करते हो तो आपके जो बर्ड्स हैं बहुत हेल्थी रहेंगे, एक्टिव रहेंगे और आपके बर्ड्स बीमार नहीं पड़ेंगे। साथ ही साथ आपको बरसात के सीज़न में एंटीबायोटिक का कोर्स कराना है। आप एंटीबायोटिक के कोर्स को कराने के लिए टेट्रासाइक्लिन पाउडर ले सकते हैं, या आप किसी भी जानवरों के मेडिकल से परचेज़ कर सकते हैं, या आपको कहीं भी मिल जाएगा। आप ये टेट्रासाइक्लिन पाउडर का फ़ोटो स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये ज़्यादा महंगा नहीं है, सत्तर पचहत्तर रुपये का पैकेट है सौ ग्राम का। ये आपको एक से दो ग्राम एक लीटर पानी में अपने बर्ड्स को प्रोवाइड कराना है। आप जितना ही पानी रखते हो उस हिसाब से क्वांटिटी देख लेना, ये आप तीन दिन यूज़ करा देना। तो इससे होगा क्या, आप आपके बर्ड्स को अगर अंदर ही अंदर कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट हुई होगी रेनिंग सीजन में तो इससे वो ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो भी वीडियो है आप तक पहुँचे सबसे पहले। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you for watching.